सरश्री द्वारा विशेश संदेश Your path to profound transformation सिद्धार्थ वो एक राश्कुमार है गौतम जो है वो खोजी है और वुद्ध जो है अवस्था है सिद्धार्थ के पिताजी ने जब उन्होंने जोच्यों की बवश्यवाणियां सुनी सभी तो कह रहे थे चक्रवती राजा बनेगा उन्हें एक ने कहा नहीं संबद ही बनेगा फिर फिर से सवाल पूछने के बाद फिर से बैठक बुलाने के बाद उन्हें इतना समझा के बुद्ध को कुछ संकेत मिलेंगे जिस वज़े से वो राजमहल छोड़ सकता है तो ऐसे संकेत मिले ही नहीं दुख का दर्शन करे ही नहीं ऐसा आयोजन उन्होंने कर डला कैसा आयोजन? कि उनको दुख दिखाई न दे, बुड़ा दिखाई न दे, बिमार दिखाई न दे, मृत्यू दिखाई न दे, मौसम में आने वाली अलग-अलग तकलिफे ही मौसम बजलता रहता है न? तो ठंड की मौसम में उनको एक महल में रखा गया, तो गर्मी के सीजन में दुसरे महल में ये परिवर्तन को ज्यादा महसूस न करे सुविधा में रहे, सुविधा सुख देखो सुख के साथ कितनी अटेश्मेंट करवाई इनको कोई भी दुक्कत न आए बारिश की सीजन आए, अलग महल में रखो यानि वो बनाया इस तरह गया महल के जिसमें बारिश से आने वाली दिक्कत न न हो मटिरियल जो यूज करते है कौन सा ज़्यादा ठंडा मटिरियल होता है, कौन सा गरम होता है किस सीजन में कौन सा माटिरियल ज्यादा सुख देगा ऐसा आयोजन तो आप कहेंगे कितने ग्रेट थे उनके पिताजी और हमें भी ऐसे मिलते हमारे पैरेंट्स कितना अच्छा लगेगा न आपके लिए कोई इतनी सुईधा कर रहा है आपको दुख का सामना ही नहीं करना पड़े कैसा खयाल है कुई आपको थोड़ा भी दुख नहो इसका काम कर रहा है चोबिस गंटे लगा हुआ है इसको दुख नहीं होना चाहिए इसको अड़िचन नहीं आनी चाहिए आप कहेंगे यह तो मेरा सबसे बड़ा शुबचिंतक है यह कोगे ना ऐसा तो चाहिए लोग प्रासना भी करते रहते मगर क्या वो वाकई शुबचिंतक होगा यह बात ही जब समझोगे तब पता चलेगा क्योंकि बुद्ध ने जब दर्शन किया सच्चाई का क्यों बाहर से तो आप दुख को आने मत दो मगर खयालर तो अंदर है खयालर जो है खयाल लाने वाला विचारक विचारक तो अंदर है तो विचार तो आई याए क्या चल रहा है और संकेत मिले दर्शन हुआ किसी बीमार को देखा किसी बुड़े को देखा मिर्ट्यू को देखा तो सवाल उठे कि ऐसा क्यों इंसान कमजोर हो गया ऐसे क्यों इंसान बुड़ा हो गया ऐसे क्यों बिमार सा उठे नहीं पा रहा कि ये सभी के साथ होता है विचार आया खयाल आया एक खयाल जो खोज शुरू करवा है तो सिदार्थ की कहानी में राज महल में जो जो चल रहा था उससे वो बाहर आया और उस वज़े से उसके अंदर प्राथना उठी जब उसने चौथा संकेत पकड़ा जब उन्होंने एक सन्यासी को देखा ये क्या अवस्ता है पता चला कि ये इनसान सत्य की खोज में है इसलिए इस तरह दिख रहा है इस तरह जी रहा है ऐसी भी अवस्ता होती है उसके अंदर प्राथना उठी ऐसा मेरे साथ हो ऐसा हो देखो वो कैसी प्राथना बन गई प्राथना के लिए कोई हाथ जोड़कर बैठेगा तो ही प्राथना प्राथना बनती ऐसा नहीं है जो भी आप देखते हो वो देखकर आपके अंदर दिल से क्या उठता है हिर्दे से क्या उठता है पुकार क्या उठती है जोरदार वहाँ जोरदार पुकार उठी कोर से गहराई से समंदर की गहराई से हिर्दे से कोर से प्रात्ना उठी कि ऐसा हो, मेरे साथ ऐसा हो, मैं भी सत्य की खोश करूँ, वो प्राथना बन गई, सत्य की प्यास, सत्य के लिए प्राथना, आजादी से प्रेम, जब बढ़ता है, तब आप चाहते हो ऐसा हो, कितनी शिद्दत से हम चाहते हैं, कितनी तीवर प्राथना है, कितने कोर से उठी है, शोर से ने, कई शोर होता है, बहुत दुखा आते हैं, तो परसन बोलता है, मुझे मुक्त होना चाहिए, बहुत परिशानिया आ गए ने लाइफ हें, बहुत मेहमान आ गए है, शंशंगाट जाकर आया, सब रोर्द हो रहे थे, तो लगता है क्या है जीवन ये, मुक्त होना चाहिए, मैरो दो दिन के बाद विचारी नहीं है इसको, तो ये शोर से उठी हुई प्राथना है, सी शोर से, कोर से नहीं है, कोर से आना चाहिए, और ऐसी बाते सुनकर ही तो आएगी ना, किसी को नहीं आती है, तो इस कार से नहीं आएगी, ऐसा नहीं है, अगर वो शर्वन करता रहा, कभी न कभी तो वो अंदर से प्राथना जगे की बस बहुत हो गया, अब ये होना चाहिए, आने की संभावना है, परना संभावना भी नहीं है, क्योंकि माया में इतनी राहतें देने वाली चीजें हैं, एक नहीं तो दूसरी दूसरी तो तिसरी, इंसान जा ही राहा है, ये डॉक्टर ठीक नहीं कर पाया, दूसरा डॉक्टर, तिसरा डॉक्टर, लोग जिन्दगी ब पर दोड़ी रहे हैं, जो पाना चाहते हैं, राहते हैं, एक रहात मिलती है, दूसरी की चाहत जगती है, वो पूरी करते हैं, तिसरी की चाहत जगती है, इसी में पुरा जीवन समाफ्त हो सकता है, और खोजी बनने के बाद कैसा सत्य हम डोड़ना चाहते हैं, जो हमें मुक्त करें तोनों ने भी वो खोज शुरू की इस मार्ग से हमें आगे बढ़ना चाहिए फिर वो समय आया जब गौतम बोधी विरिक्षा के नीचे बैठा बोधी विरिक्षा नाम बाद में आया पीपल पेड़ के नीचे बैठ कर जब उन्हें ग्यान मिला तो उस विरिक्षा को ही बोधी विरिक्षा नाम दिया गया है बोधी पराप्त हुआ बोधी मिली तो वे उस विरिक्षा के नीचे बैठे और उनके अंदर संकल्प आया कि जब तक अंतिम सत्य नहीं मिलता तब तक आँख नहीं खुलूंगा हाथ नहीं खुलूंगा पाउं नहीं खुलूंगा तो ही ये WITHD ऐसकता है अइसी घयाल नहीं आते है kiko… अछ जो नहीं हाने के लिए पहले कुछ काम हुआ होता है कि उसके बगरदेश कने ख्याल भी नहीं आते आप नहीं हो तो कुमसे क्षै काम झाल आते इंसान जीवन में देखे सुबह से लेके रात तक सभी विचारों को लिख डालो आपको पता चलेगा कि मुझे क्या-क्या विचार आते है जिसक्ते से नहीं जुड़ा उसके विचार पड़ो आश्र होगा कि कितना इंसान खोया हुआ, सोया हुआ सोया हुआ विचार कर रहा है इंसान कैसे विचार करेगा मगर गौतम के अंदर संकल्प का विचार आया कि अब हम हाद पाओ नहीं खोलेंगे आँख नहीं खोलेंगे बैठे रहेंगे चाहे शरीर की मिर्ती हो जाए अब ये होने के लिए पहले जो काम हुआ है यानि विर्तियों से जो मुक्ती मिली है लखिरों से जो मुक्ती मिली है उस वजह से वो संकल्प का विचार आया वरना तो कोई विचार कर नहीं पाएगा ऐसा क्यों कितने डर आएगा ऐसा विचार लाएगा तो कितने डर आएगे अर असा नहीं वहा तो फिर क्या उसा हो गया तो क्या साम विच्छु आगया तो क्या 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 विचार नहीं आएंगे मगर क्यूंग कि जो उनुने साधना की उसने जो purity हुई purification इतने जो तब किए छे साल ये चला 6 साल समय कि अवधी इसलिए क्योंकि जैसे न राइट डिरेक्शन भी मिलना कारे करने की वो भी तो मिलनी चाहिए तो वो बैठे क्योंकि स्टॉक अंदर से खाली हुआ था दुख खा पर खाली आ गया वहां पर खा पर खाली खाली होना जो बुरा लगता है वो दुख जो सुक देता है काली होना सुक कहेंगे जो काली होना मुक्त करता है वो तेजुक तो अब वे काली हुए थे हंड्रइट पृतिश diesel में हुए थे अंदर विकार थे गांठे थी वरतियां थी मगर कितनी कम हो गई थी कि वो संकल्प का विचाराया, ये खुबसूरती है, इतना तो कम हो, हमारी लकीरे इतनी तो मिटे है, कि हमें खयाल तो अन्हेशरू हो जाए, कि अभी बैठना चाहिए, इतना तो बैठना चाहिए, इतना तो बैठना चाहिए, इतना तो बैठना चाहिए, इतना तो बैठना जो लक्किरें जमाह हरे है, इनसा हरे कि भाव दुवेष्ट, दुरबाओ, लगों को दिख दिख कर, नफरच जग रही है, श्टAUK तो बन रहा है, विचारों में हिंसा हो रही है, वानी में हिंसा हो रही है, तो नया तो श्टAUK बन धो गया, पुराना भी इतना तो निकले क हमारे अंदर विच्छार खयाल तो आए, कि बैठना चीह रहा है, वरना यह विचार भी नहीं आएगा, तो अगली क्रिया भी नहीं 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 होने वाली है, तो कैसी खुबसूरती है, आप जो भी कारे कर रहे हो, तो चीचिंग्स पर कारे कर रहे हो, उस ही से तो विच्छ आरहे हैं, उस ते से क्रिया हो रही है, उस वजए से आगे की बाते सुन रहे है, सब happening में खुबसूरती से चल रहा होता है जो जितना समझते जाएगा, उतना आनंदित रहते जाएगा, दुख सुख नहीं है तो दुख भी नहीं सुख भी नहीं है है की अवस्ता में रहना शुरू हो जाएगा तो वो आने के लिए ये बाते आप समझ रहे हो देखो कहानियां तो लोग बताएंगे फिर ऐसा हुआ उन्हें ये सोचा फिर ये हुआ उनको ग्याल मिल गया मर एक्चली इंटरनल किया चल रहा था उसको समझना है क्योंकि ये आ कि अवा कह दिया महापुरुष्यो तो ऐसा मगर क्या वो ऐसा कुछ था जो हम कर सकते हैं हम क्या करें ये में पकड़ में आया तो वे बैठे क्योंकि स्टॉक खाली हुआ था 51 प्रतिशत भी स्टॉक खाली हो गया तो अच्छे ख्यालाने शुरू हो जाएंगे संकल प्थे परना 60 प्रतिशत कच्रा है और 40 प्रतिशत कच्रा निकला है तो ये जो 60 प्रतिशत वो नए ख्यालों को आने देता नहीं थोड़ा एफर्ट्स लगते कोशिशें लगती है मर जैसे 51 हो गया कार्या तो अब सहस्ता से संकल्प उठेगा आज मैं ये करता हूं आज इस तरह स पेट देखेंगे अच्छा मैं आज पुरा दिन सादना करूंगा तो कुछ बिचार आए और आज च्टी पुब्लिक अलीडे है तो चलो आज हम कुछ करेंगे ऐसा जिससे होलीडे हो जाए वो पवितरे दिन हो जाए तो आब वो बैठे है तो आब बाकी का स्थॉप बैट अब कितनी सहस्ता संकल उठ्था है, कारे होते जा रहा है, कितनी तीवर गती से कारे हो रहा है, स्टॉक जो है निकलते जा रहा है, क्यूंकि देखने की कला चुकी है, वो कैसी अवस्ता थी, जहां देखने की कला आ गई है इसका अर्थ ऐसा नहीं शरी में पीड़ाएं नहीं दिशरी में पीड़ाएं में है सब तरक की बातें चल रही है और जब पीड़ाएं थोड़ी शांद होती है न तो फिर आनंद सुखद चीजें में शुरू हो जाती है पर उधर भी नहीं अटगना है उधर भी साजना करनी है तो कहानी में कैसे बताया जाता है कि भी बैठे थे फिर सब हमले हुए उनके उपर मार का हमला हुआ बहुत संग्र में ज्यान संग्र में मार शब्द आता है शैतान के लिए तो बुद्ध के साथ भी कहानी में आता कि तकलीफे भी होगी उन्होंने, मगर वो हर तकलीफ को, हर दर्द को, हर वेदिना को कैसे देख रहे थे, साक्षी भाव के साथ, अटेश्ट ही नहीं है, दुख से जगडा नहीं, सुख से अटेश्ट में नहीं, तो कैसी अवस्ता हो होगी, तो बहुत डराया गया, मगर वे वैसे ही रहे, चलो एक डर का विचार है, आप बैठे हो दियान में डर का विचार है, अभी शाद में उठूंगा ही नहीं, अभी तो मिर्थी आने वाली है, अभी लास्ट दे है, विल भी नहीं लिखी है, ऐसा कोई विचार, दिया यह हम ले थे सब, और फिर सुखध, सुखध रंगें भी उठी, कहाने में कहा जाता है कि मार कई देवों को लेकर आए, देवों को कंविंश करके कई देव होतें न, अलग अलग, तो उनको लेकर आए कि इनको बताओ, सुख क्या होता है, तो उनको सुख दिखाओ, सुख का दर्शन करवाओ तो वेभी कौन से सुख, पार्ट टू के देखो परसन नहीं, पार्ट वन के बहुत सुख भोगे, इसको इंट्रेस्ट नहीं है यह महल में रह चुका है पार्ट वन के सुख सब भोग चुका है अभी वो इसको मालम पढ़ गया, अभी इतने दिन साधना की है उसको मालम पढ़ गया, वो टेंबरेली है सब यह सब टेंबरेली है, इसको मालम पढ़ गया इसको तुम करी नहीं सकते अब और कोई होता तो करते, नहीं नहीं, यह पर्मनेंट हो सकते तुम्हारे नौकरी पर्मनेंट हो सकती है तुम्हारे बेटे हमेशा तुम्हारे साथ रहेंगे पर्मनेंट हो सकता है तुम ऐसी वसियत बनाओ सब तुम्हारा आधर करने वाले सब तुम्हारे साथ रहने ही वाले तो मैं कोई छोड़ कर जाने वाला नहीं, कोई विदा होगा नहीं, इसलिए दुविदा होगी नहीं, सुविदा ही सुविदा होगी, तो मन तो मानने को तयार होता है, हाँ ये पर्मनेंट हो सकता है, ये पर्मनेंट हो सकता है, इनसान ये उमीद रखता ही है कि ये पर्मनेंट हो जाए ये जो लोग आज मेरा सुन रहे है ये पर्मनेंट हो जाए हमेशा सुने ये जो मुझे सुविदा मिल रहे है ये हमेशा मिले जो मुझे खाना मिल रहा है ये हमेशा मिले फ़िintérieur पर्मनन्न क्रने की इस्टा तो इंसान की है ही और पहले ही कंविंस होने को रेडिया है, खाली कोई बताया है मैं तो कंविंस होने को रेडिया हूं, पताऊंकर मुझे खाली बस पहले ही रेडिया है आजिसे लोगों को तो क्या है, शेतान को खुद भी आना नहीं बढ़ता है। कोई भी प्यादा बेज दिया, वोई काम करे लेता है। कर जा कर बोलो, यह सुक तुमारा पर्मनेंट सकता है। यह लोग तुमारे तारीव करते हैं यह तुमारे हमेशा तारीव करेंगे। अच्छ यह पर्मनेंट हो जागा, बोत अच्छा। कभी-कभी कोई नहीं करते हुए दिखता है। तो उसको करना चाहिए। उसके लिए अच्छा काम करोगे ताके उतारीव करें। पर्मनेंट करने की चाहता है। कि जो अच्छा लग रहा है यह हमेशा होता रहे। सच्चाई से मूँ मोडता है इंसान, सच्चाई देखना नहीं चाहता। इसलिए बुद्ध ने कहा, पहला आरे सते यह दुख है यह तेम्परारी है, यह सुख है यह तेम्परारी है। पला पक्का करो यह कायम नहीं है। तो शयतन को खुदाना पड़ा बताने के लिए कि चलो, पार्द वन के सुख तो, पर्मनन्ट होते रहे है। पार्टू के दिखादे इनको क्योंकि पार्टू के ज्यादा लंबे समय ते चलती ना अभी तेखो आपने गुलाव जामन काया और दो गंडे के बाद पूछा स्वाथ किदर है तो कहीं तो किसी को होश्ट जख सकता है कि वो किदर गया स्वाथ वो बी आता नहीं लोगों को फॉडय कर लां आ अधर अंधर लेता है एस्वाथ पर्मनिट रहेगा वापस आ उपर से खाते है स्वाथ पर्मानेंट करना रहे का तो वही पार्टू में अगर दस दिन कि जल ने वाला है तो ज्यादा संब़ाओ जख एस फर फीलिंग आने कि के परमनेंटे दो गंटे व सकता है तो पाट तू में जाएगा तो वहां तो उसको तो अच्छ एतनी लंबे समय तक रहते है इतनी सुविदाएं है तो वहां तो पर्मनेंट ही लगे या पाट वन में जो क्लिर नहीं हुआ तू में कैसे होगा तो उसको वहां के सुख दिखाए यानि वो सब भी यानि सुख्षम देह है अब आप तो इंटरनल अर्थ समझोगे कहानिया जो नहीं बता पाएगी वो आप समझ पाओगे सुख्षम देह में उसको सारे अनुभव करवाए गए आउट अफ बॉड़ी बॉड़ी से बाहर वो जागरत अवस्ता में शरीर के बाहर सुख्षम देह में सारे सुख मैसूस कर रहा है मगर वो कहता फिर भी मैं साथ नहीं करूँगा इसके साथ पिर भी बुद्द कर यह टेम्रेरी है फिर भी नारा है कि यह अकायम है उसके साथ में साधना ही करूँगा याई वो जो संकल्प करके बैठे थे साधना ही करूँगा कैसा भी सुख हो दुख के साथ हो गया अभी शैतान की जो चाल है इसको इतने सुख दिखाओ कि आश्चा होगे ऐसे सुख जो पर्थी पर कोई ले नी रहा है प्रथी पर वंचित हैं लोग बाट्टू के सुख लेने के लिए तुम पार्ट वन में लोगे सुख और क्या चाहिए तुमको मगर उन्होंने का साधना ही करूँगा वो साधना ही करते रहे तो आशी टेस्ट हो गई गौतम की ऐसी टेस्टिंग अगर आपकी टेस्टिंग पार्टू के सुख देखकर ली जाए इस वक्तो कितने प्रतिशत पास होंगे पार्टू के सुख शरीर में दे दिये जाए और उसी को इंसान फैल होगा यानि बोलेगा हाँ यही फिर मेरे लिए काफी है ऐसा जिवन मेरे लिए सभिशन सत्य नहीं मिला चलेगा यह काम है परसी पर किसी को मिलता नहीं तो बहुत थोड़े प्रतिशत लोग उसमें सफल होंगे अगर अगर असवर टेस्टिंग ली जाए नब्ब्रतिशत फेल होंगे नब्ब्रतिशत में पचास प्रतिशत सिर्फ कि वजए से भक्ति की वजए से थोड़े समय के बाद बाहर आ जाएंगे बच जाएंगे मर बाकी के उसी में डूबे रहने की संभावना है तो दस प्रतिशत तो उसके बावाजुद भी करना चाहेंगे क्योंकि सुना है समझा है इतनी बातें जानी है तो याद तो आएग सुक्सुदा इतना बढ़ चुका है पर्मनेंट ही लगता है लग बग 100% पर्मनेंट लग रहा है ऐसा ही रहेगा तो अब और क्या बचता है पाने के लिए तो 50% फिर थोड़ा समय लगा कर बाहर आ सकते है क्योंकि जो बीच गया है अंदर वही तो काम में आता है वही तो में काम में आता है जब पार्ट वन पर कोई इतनी साजाय करके गया है तो जो सुना हुआ है वही इसको अधर लेवल पर ले जाएगा वरना इतनी सुक्सुदाएं मिलेगी कि परसन आगे जाना ही नहीं चायेगा क्योंकि वही पर्मनेंट लगेगा इदर पार्ट वन की बा आदवी देखोगे कि अंदर कहीं तो चाहते हैं प्रलोबन है ही जो सरफ दुख से मुक्त होना ही नहीं था दुख से खली मुक्त होना था तो व्यस्नों में लोग क्यूं परसें लगा ऊवा है क्योंकि उसको पता जिने कि моя व्यस्जन के साथ क्या अटेशिमेंट हो गई है और किसीने बताया नहीं कि ये तुम्हें कहां ले जाएगी चुकर सुखद, सुखद फिलिंग तो है व्यसन के साथ, सिगरेट के साथ, नशे के साथ शराप पिता है परसन अच्छी फिलिंग तो रहती है तो उसे हजारों गुना ज्यादा गौतम के शरीर में दिखाई गई लोगों के वयसन नहीं छूटते जीवन बर चरहस, गांजा, आशिश लेकर पड़े रहना चाहते उसमें इतना आनन्द है और कुछ लोग तो उसको अध्यात्म समझ कर भी बेटे हुए ऐसे भी मार्ग है लोग नशार करके उँको लगता है कहा हम आध्यात्मिक हैं आध्यात्मिक नहीं है वे हूद तो वयसनों में भसे हुए है अभी सुख के साथ अटेश्मेंट उनको मालम नहीं है यी अटेश्मेंट तो इसनी गेहराय तक गई है अब उससे विदा होना, दुविदा है उनके लिए, विदा हो नहीं सकते, डिटेश हो नहीं सकते, चुकि भुद्ध का लक्ष महीं था, और इतने दुख उनके शरीर पर आए, कहीं दुख से जगड़ा नहीं किया, और सुख के साथ कोई लगाव नहीं किया इसलिए वो अवस्ता है ये अवस्ता है आती कैसे है कैसा कार्य हुआ बोड़ी पर वो समझाया जा रहा है जितना भी आज समझ पाओ तो चोटी मुटी बातों में जो जगड़ पड़ते ये सुख मेरा चूट रहा है इस परसन की ये गल्ती के वज़े से ये सुख मेरा चूट रहा है तो आप रिलेक्स रहेंगे कहेंगे ये कितनी बड़ी समझ है बुद्द को जो आई थी उससे बड़ी है करोड़ों गुना कम है क्या हम इतना नहीं कर सकते तो कहीं तो हमें शुरुआत करनी होगी और ऐसी कहानियां सुनकर हमारे अंदर तीवरता से इच्छा बड़े है शुब इच्छा बड़े कि अब ये दोनों से आजाद होना है तेजुख या है कि अब नाम अलग अलग देंगे शब्द असलिए देते हैं नए ताके लोग नए स्रे से जो बात समझी है फ्रेश तेज ताजा उसके सहरे आगे बड़े पुराने शब्द लोग सुनते हैं प्रबून का कोई अर्थ बंदा नहीं इसलिए कोई चाहत जक्ती नहीं पाने की निर्वान प्राप्त करो तो निर्वान के लिए क्या प्राप्त करना है परसन को अगर मालम नहीं है जब दोनों नहीं है सुख दुख नहीं है निर्वान है तो अर्थ बने कि exactly क्या होना चाहता है इस अवस्था में, तो बुद्ध के अंदर वो अवस्था आगी, वो टेस्टिंग हो गई, वो रात भर जैसे ना है, अंदर जुद्ध चल रहा है, बाहर से दिखेगा, कोई ध्यान में बैठा हुआ है, शान्त, और अंदर इतनी जुद्ध है, सब तरह क प्रोलोभन दे दिये गए, मगर गौतम बैठे रहे, कोई बात में नहीं आए, और फिर सुबह में, बुद्ध ने जागरत होकर, देखा जब उनके जो साथी छोड़ कर गए थे, तो चलो उनको ग्यान दिया जाए, वे उनके लिए निकल पड़े, अब बुद्ध ने जो मन का प्रसार किया, उसमें क्या था? पहला युनिवर्सल तृत, युनिवर्सल तृत, सर्वव्यापी, कहीं का भी इंसान हो, अमरिका में रहता हो, आस्टला में रहता हो, इंडिया में रहता हो, मन ऐसा ही है सबका, मन जो है न हर जगे वही है, तो जो सर्वव्यापी सत्य युनिवर्सल तृत है। इसका प्रसार किया। दूसरा विवेक बुद्धी का है। क्युक्क उस वक्त लोग इतने करम कांड़ों में उल्जे हुए थे। करम कांड़ को ही लोग अध्यात्मा मान लेते हैं। विवेक बुद्धी का प्रसार किया। तुम अपने विवेक बुद्धी से जांचो परखो इसे क्या होने वाला है। क्या इससे मेरे दुख समावत होंगे। क्या ये सत्या ऐसा सत्या है जो मुझे आजाद करेगा। क्या ये सब करमगान करने से कोई स्वरग में पहुचता है। कहीं पर भी जो मानताएं डाल दी गई हैं। एक समय के बाद ने लोग सोचना बंद कर डलते। तो उन्होंने कहा विवेक बुद्धी प्रग्या। विवेक बुद्धी जागरत हो पर्खो पार्खी बनो। क्योंकि इंसान मनन ही नहीं करेगा तो कैसे जानेगा। मनन की हविटी नहीं है। तो विवेक बुद्धी जगाई जानी चाहिए लोगों में। दूसरी बात का जो प्रसार हुआ। तिसरी सम्यक समाधी संग। सम्यक समाधी संग। अब इसमें सम्यक शब्द का इस्तमाल हुआ है, ज्यादा इस्तमाल हुआ है बुद्ध की टीचिंग्स में। सम्यक का अर्थ है क्या? समाधी। समाधी में तो लोग पहुंच जाते हैं, मन एकागरत हो जाता है, एक हो जाता है। अगर आप तीन घंटों की फिल्म देखो, तो कैसी समाधी रहती है, एक तीन घंटे कैसे बिद गए। पता ही नहीं चला है, बिली बैठी है बिल के सामने, चूहा निकलेगा। चूहा निकलेगा। कितने इंट्रेस्टिंग चीज है उसके लिए। उसके लिए तो पुरी दुनिया ही उद़र है, उसके लिए पुरी विश्व में कुछ है लिए। वो तो समाधी में है, मर क्या वो सम्यक्द Сमाधी है। तब बद्ध ने कヤJE सम्यक्द समाधी सम है। ऐसी समाधी नहीं है, जिसमें लालच है, यह डर है। सुक्स विदा मिले ऐसी लालच है, यह डर है, यह नहीं किया तो कुछ होगा, सम्यक, ऐसी चीज समाधी के काम में आए, जिसके साथ अटेश्मेंट नहीं है, जिसके साथ जगड़ा नहीं है, तो फिर सम्यक समाधी संग, संग यानि ऐसे लोग जो सम्यक समाधी का अभ्यास कर रहे हैं, उस पर चल रहे हैं, ऐसा संग, यह तीन बात, संग, कैसे संग में हम रहते हैं, अलग-अलग संग बने हैं न, लोग ग्रूप बनाते हैं, संग बनाते हैं, तो संग, उसी कोई संग कहना जो टीचिंग के साथ ज वो संग समझना वरिना कुछ लोग संग करके स्टार्ट करते बाद में कलब बन जाती वो इनने अवी टीचिंग से संग नहीं है जर मिल जुल कर खा पी लेते हैं तर होटल जाते उदर जाते ऐसा करते और वलते हमारा संग है तो उसको संग मत के ना कभी भी वो कलब है सम्यक समाधी संग तो बुद्द की शिक्षा है आज जितना भी समय था उसके अनुसार आपको बताया जा रहा है आप समझ रहे हैं अगर उन शिक्षाओं के अनुसार हम उस माया में अगर जाएं तो क्या साधना हमारी होते रहनी चाहिए संसार में रहकर भी साधना करते हुए भी सभी बाते हो सकती हैं आपके अंतरिक तैयारी हो जाए महा आसमानी परमग्यान शिवर क्यों करें? आईए कुछ सत्य साधकों द्वारा जाने कि इस शिवर का उनके जीवन में क्या लाव हुआ? सरश्री आप से बात करना एक ऐसी कलपनातीत पलों से मैं गुजर रहा हूँ और मैं महसुस कर रहा हूँ कि ये पल मेरे जीवन में आव इसमरनी रहेंगे मेरा साहजमन ये कहता है कि जो पांस दिन में जो मुझे जो ग्यान मिला है उसके आगे कुछ प्रेशन रही नहीं जाता है कुछ पूछने के लिए मैं वरतमान में माध्य प्रदेश के जो मुख्य मंतरी है उनका डिप्टी सेक्टी हूँ और छे मैंने पूरू मैंने एक बुक फेर से आपकी बुक्स ली थी मैं पिछले 25-30 सालों से किताबों का पढ़ने का मुझे शोक रहा है और इसी शोक ने मुझे आपके पास लाए जब आप खोजी बनते हो तो इश्वर एक मारदक्षक भेजता है उस हिसाब से आप मेरे जीवन में मारदक्षक के रूप में आए और सर्चरी में जो आपने शिक्षाय दी हैं उसमें धर्म की कहीं कोई बात नहीं है आपने जो बात की है ग्यान की वो उस वक्त की बात है जब धर्मों का निर्मान भी नहीं हुआ था इसलिए धर्म तो आता ही नहीं कहीं जब धर्म शुरुवात भी नहीं हुई थी आदमी ने सोचना भी शुरूर नहीं किया था इश्वर जब जहां से उसने अपनी रचना की प्रकृती की तब वहां से आपने शुरुवात की है तो कोई दूसरे विचार तो कुछ प्रशनी नहीं है और मेरे पास शब्द नहीं है मैं कैसे समझा लूँगा इन शिक्षाओं को उसके लिए आपकी क्रपा की मुझे ज़रूत पढ़ेगी सर्श्री नहीं है